Welcome to jivan jyoti classes और मैं हूं vikesh kumar। तो आज इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं रियल नंबर। जो पोर्शन डिलीट हो गया है उसको छोड़ के हम रिवीजन्स करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं रियल नंबर रिवीजन्स 2023। तो इस साल बहुत सारे पोर्शन डिलीट किए गए हैं, तो उसी को देखते हुए हम एक शॉर्ट वीडियोज के माध्यम से पूरे रियल नंबर को समझेंगे। तो चलिए शुरू कर रहे हैं। जो पहला पोर्शन है जिसमें Euclid divisions lemma and algorithm जो कि नहीं आ रहा है, जो पॉइंट आ रहा है वो है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले इसको जानने से पहले कुछ पॉइंट को समझते हैं, जैसे प्राइम एंड कंपोजिट नंबर। तो प्राइम नंबर क्या होता है? A number is called a prime if it has no factor than one and itself. यानी ऐसा नंबर जिसका फैक्टर सिर्फ वन हो या वो खुद से, यानी कोई भी नंबर खुद से या वन से डिविजिबल हो रहा है तो वो नंबर कैसा है? प्राइम नंबर है। लाइक 2, 3, 5, 7, 11, 23, 43, ठीक है, ये नहीं होगा, ईटीसी। तो ये प्राइम नंबर है। दूसरा कंपोजिट नंबर। तो कंपोजिट नंबर क्या होता है? जो वन और अपने आप से डिविजिबल के साथ साथ दूसरे नंबर से भी डिविजिबल होता है। A number is called a composite number if it has at least one factor other than one and the number itself. यानी ऐसा नंबर जो वन और खुद से तो फैक्टर हो ही, साथ में किसी और भी नंबर से हो। यानी बोल सकते हैं कि जो प्राइम नहीं है वो कंपोजिट है। लाइक 4, ठीक है, 6, 24, 45, 188। तो ये सारे क्या हैं? कंपोजिट नंबर हैं। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो सबसे पहले एक बात समझना है कि जो वन होता है, ठीक है, जो वन होता है, it should be noted that one is neither prime और नॉन कंपोजिट। तो एक चीज समझ लीजिए कि वन जो है ना प्राइम नंबर है ना कंपोजिट नंबर है। ठीक है, जो सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है वो वन नहीं टू होता है, और टू जो है ऐसा प्राइम नंबर होता है जो इवन होता है, यानी ओनली टू जो है इवन प्राइम नंबर है, टू के अलावा कोई और इवन प्राइम नंबर नहीं हो सकता। जो भी प्राइम नंबर होते हैं वो ऑड होते हैं। ठीक है, जो सबसे छोटा कंपोजिट नंबर है वह है फोर।
ठीक है, फोर से छोटा कंपोजिट हो नहीं सकता है क्योंकि फोर से छोटा थ्री होगा, थ्री प्राइम नंबर है, थ्री से छोटा टू होगा, टू भी प्राइम नंबर है। तो जो सबसे छोटा कंपोजिट नंबर होगा वो फोर होगा और वो भी एक इवन होगा। ठीक है, और सबसे छोटा ऑड कंपोजिट की बात करें वो नाइन होगा, क्योंकि फोर के बाद क्या होगा, फाइव, तो फाइव भी प्राइम है, सिक्स है कंपोजिट लेकिन वो इवन है, सेवन ऑड है वो प्राइम है, एट इवन है, नाइन जो है पहला ऐसा ऑड कंपोजिट नंबर होगा। क्लियर है पॉइंट? अब बात कर रहे हैं फैक्टर ऑफ ए नंबर की। तो if a number divide another number exactly, ऐसा नंबर जो दूसरे नंबर से डिवाइड हो जाए बिना किसी रिमाइंडर के, बिना किसी रिमाइंडर के दूसरे नंबर से डिवाइड हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, फैक्टर हो जाएगा उससे। Then number which divide is called a factor of the number that has been divided. Like कोई नंबर है जैसे कि 24, ठीक है, तो 24 किससे किससे डिवाइड होगा, एक तो वन और इटसेल्फ से तो सारे नंबर डिवाइड होते हैं। क्लियर है पॉइंट? तो वन और इटसेल्फ होगा ही होगा, इसके अलावा टू, थ्री, फोर, सिक्स, ट्वेल्व, तो जिससे जिससे ये डिवाइड होगा वो सारे के सारे इसके फैक्टर हैं। क्लियर है? अब आते हैं factor tree. A chain of the factor which is represented in the form of tree called a factor tree. यानी फैक्टर को ट्री फॉर्म में अगर रिप्रेजेंट करेंगे तो क्या कहलाएगा, फैक्टर ट्री। ठीक है, जैसे हम इसकी फैक्टर ट्री बनाते हैं तो 24 है, तो सबसे पहले हम लिखते हैं 24, ठीक है, एक बॉक्स बनाते हैं और ये किससे फैक्टर होगा, सबसे पहले यहाँ देखो, सबसे पहले वन से तो होता ही होता है, तो सबसे पहले लेते हैं टू से, टू से इसको डिवाइड करेंगे क्या आएगा, ट्वेल्व। ठीक है, फिर देखते हैं किससे डिवाइड होगा, टू से, अब क्या आएगा, सिक्स। फिर देखते हैं किससे डिवाइड होगा, वापस होगा टू से, इस बार क्या आएगा, थ्री। अब किससे डिवाइड होगा, खुद थ्री से, अब क्या आएगा, पूरी तरह से डिवाइड हो गया, ठीक है, वन। तो ये इसका फैक्टर ट्री हो गया। कैसे हो गया, टू को किससे डिवाइड हुआ है, टू से, फिर टू से, फिर टू से और फिर थ्री से। वन काउंट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वन से किसी भी नंबर में मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम टू सेम हो गया। तो बोल सकते हैं two power three into three is the factor of twenty four.
ठीक है, ये हो गया फैक्टर ट्री। जो जिस तरह से ये बना है इसी को बोलते हैं फैक्टर ट्री। इस फैक्टराइजेशन को बोल सकते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन, क्योंकि यहाँ पे डिवाइड प्राइम नंबर से होता है। क्लियर हो गई पॉइंट। अब आते हैं next, fundamental theorem of arithmetic. जो कंपोजिट नंबर्स होते हैं वो प्राइम नंबर के प्रोडक्ट होते हैं। जैसे 24 था वो कंपोजिट नंबर था, तो कंपोजिट नंबर जो होते हैं वो प्राइम नंबर के प्रोडक्ट होते हैं। ठीक है, तो जो पहला एग्जाम्पल है, मान लो कि six can be written as two into three और थ्री इंटू टू। ठीक है, सिक्स को लिख सकते हैं टू इंटू थ्री या लिख सकते हैं थ्री इंटू टू। ठीक है, यहाँ पे टू और थ्री दोनों के दोनों क्या है, प्राइम नंबर हैं। उसी तरह टू थर्टी को लिख सकते हैं two into five into twenty three या twenty three into five into two. यहाँ पे टू, फाइव और ट्वेंटी थ्री ये क्या है, प्राइम नंबर है। ठीक है, इसी तरह वन जीरो वन को प्राइम फैक्टर कर सकते हैं। तो वन जीरो वन का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालते हैं। तो देखिए क्या आएगा, one one sorry one zero zero one. तो सबसे पहले यहाँ पे डिवाइड होगा सेवन से। क्लियर होगी पॉइंट। सेवन से डिवाइड करते हैं आएगा वन फोर थ्री, कितना आ गया वन फोर थ्री। अब डिवाइड करते हैं सेवन से भी अब डिविजिबल नहीं होगा। ठीक है, अब डिवाइड होगा इलेवन से, तो इलेवन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा वन थ्री। अब डिवाइड होगा किससे, थर्टीन से। ठीक है, क्या आया, वन आ गया। जब वन आ गया तो छोड़ देंगे, यानी वन जीरो जीरो वन का फैक्टर क्या है, सेवन है, इलेवन है और थर्टीन है। Seven into eleven into thirteen जो कि प्राइम नंबर है। क्लियर है पॉइंट। उसी तरह क्या एग्जाम्पल बोल रहा है, बोल रहा है explain why three into five into seven plus seven is a composite number. क्यों ये कंपोजिट नंबर है, क्योंकि इसका फैक्टर वन से ज्यादा है। तो एक तो ऐसे सोच सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में कि ये जो नंबर है, कोई भी नंबर वन से डिविजिबल होगा, कोई भी नंबर खुद से डिविजिबल होगा। अगर कोई भी नंबर वन और खुद के अलावा किसी और नंबर से डिविजिबल हो जा रहा है, डिवाइड हो जा रहा है, तो वो कंपोजिट है। तो इसको जानने के लिए क्या करते हैं, मान लीजिए हमारे पास नंबर है three into five into seven plus seven, यही है। चलिए, तो यहाँ पे जब सेवन कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, थ्री इंटू फाइव, और इससे कॉमन ले चुके हैं हम, ठीक है, तो प्लस वन ऐसे लिख सकते हैं, या फिर लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव क्या हो गया, थर्टी फाइव प्लस वन।
यानी कि थर्टी सिक्स। ठीक है, अब ये जो नंबर है सेवन इंटू थर्टी सिक्स वो इसी का सोल्यूशन आया है, ध्यान दीजिए। तो ये तो three into five into seven plus seven से तो डिवाइड होगा ही, जो भी इसका सोल्यूशन होगा उससे डिवाइड होगा ही, वन से भी डिवाइड होगा। इसके अलावा ये सेवन से भी डिवाइड होगा और थर्टी सिक्स से भी डिवाइड होगा, टू से भी डिवाइड होगा, थ्री से भी डिवाइड होगा, इसका जो जो फैक्टर होगा इस सबसे डिवाइड होगा। ठीक है, तो बोल रहा है कि ये कंपोजिट नंबर क्यों है, इसका मेन कारण है कि three into five into seven plus seven is divisible by more than two factor. Clear हो गई। तो अगर ये दो से ज़्यादा फैक्टर से डिविजिबल हो रहा है यानी कंपोजिट है, so it is composite number. Clear हो गई। नेक्स्ट आते हैं, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में भी पूछा गया है। बोल रहा है कि check whether six power n where n is the natural number can end with digit zero for any natural number. तो ये चीज़ समझ लीजिए, पहले मैंने एक स्टेटमेंट लिख रखा है तो ध्यान से देखिए क्या बोल रहा है कि सिक्स पावर एन जो है, एन कोई भी नेचुरल नंबर है, ठीक है, कुछ भी हो, क्या वो जीरो उसके लास्ट में जीरो होगा? तो ये पॉसिबल नहीं है। देखिए लास्ट में जीरो उसी के होता है, ठीक है, जो टू से डिविजिबल होता है और फाइव से डिविजिबल होता है, क्योंकि जिसके भी लास्ट में जीरो होगा वो टू और फाइव से डिविजिबल होगा ही होगा। तो if a number end with the digit zero then it will the divisible by two and five both. ठीक है, जो भी टेन से डिविजिबल होगा वो दो और पाँच दोनों से डिवाइड होगा। So here first write the given number as the product of prime factor and then check this prime factorization contain 2 and 5 or not. If contain 2 and 5 both, then given number end with the digit 0, otherwise not. क्या बोल रहा है कि इसको सबसे पहले प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए, अगर वो प्राइम फैक्टराइजेशन टू और फाइव से डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर उसके लास्ट में जीरो आएगा। ठीक है, अगर टू और फाइव से डिवाइड नहीं हो रहा है तो उसके लास्ट में जीरो नहीं आएगा। तो हमारे पास जो नंबर है वो है सिक्स, तो सिक्स क्या है, टू इंटू थ्री। अगर मान लो सिक्स के पावर कुछ भी रहे, एन है ना, तो एन की जगह समथिंग टू थ्री फोर फाइव कुछ भी रख ले, मान लीजिए फाइव रख लेते हैं, तो क्या होगा six into six into six into six into six. तो इसको भी अगर हम फैक्टर करते हैं तो वो यही आएगा।
तो एक अगर टू और थ्री से डिवाइड हो रहा है तो सारे इसी से डिवाइड होंगे, ठीक है, ये आएगा। तो हम बोल सकते हैं, क्या बोलेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन, क्या बोलेंगे, prime factorization six power n does not contain two and five. तो six power n does not, क्या बोल सकते हैं, six power n, hence there is no natural number, no natural number, क्या n for which, for which six power n ends with the digit zero, digit zero. Clear है पॉइंट, ऐसा बोल सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है H C F and L C M, ठीक है, क्या है L C F and L C, H C F and L C M. H C F क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, और एल सी एम क्या है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो अगर पहला ही क्वेश्चन है, find the H C F and L C M six and six seventy two and one twenty using the prime factorization method, ठीक है, इनका एल सी एम और एच सी एफ दोनों फाइंड करना है with the help of prime factorization method. तो चलिए सबसे पहले इसको फैक्टर करते हैं, तो इसका फैक्टर क्या आएगा, टू इंटू थ्री, और जब इसको फैक्टर कर रहे हैं, ठीक है, रफ कर लेते हैं, यहाँ आप ऐसे रफ कर सकते हैं इजी। तो जब इसको फैक्टर किए तो क्या आया, ध्यान दीजिए, two into two into two into three into three, ठीक है, और इसका फैक्टर क्या होगा, यहाँ ले निकाल लेते हैं, इसका फैक्टर क्या आया, इसका फैक्टर आया two into two into two into three into five, ये इसका फैक्टर आया। तो तीनों का फैक्टर कर लिए हम। यहाँ पे सबसे पहले एच सी एफ निकालते हैं। एच सी एफ क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी जो तीनों में कॉमन है। देखो ये, ये और ये टू तीनों में कॉमन है। अगर बात थ्री की कर रहे हैं तो यहाँ पे थ्री इसमें भी है, थ्री इसमें भी है और थ्री इसमें भी है, तो ये भी कॉमन हो गया, यानी टू और थ्री दोनों कॉमन है। तो ये हो गया H C F, highest common factor, इस अब कोई नहीं कॉमन है। अब बात हम आते हैं एल सी एम की। तो एल सी एम क्या होता है, एल सी एम होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल।
यानी कि जो कॉमन है, ठीक है, सबसे छोटा उसको मल्टीपल करना है। तो ये तो कॉमन क्या है, सबसे पहले टू है और थ्री है, ये कॉमन हो गया। और इसके अलावा क्या है, टू टू थ्री टू टू। हमारे पास क्या है कि सबसे पहली पॉइंट ये है कि ऐसे भी देख लो, यहाँ पे टू इंटू थ्री है, इसको क्या डालेंगे, यहाँ पे देखो टू पावर थ्री थ्री स्क्वायर, और इसमें क्या होगा टू पावर थ्री थ्री फाइव। तो यहाँ पे लीस्ट कॉमन मल्टीपल देखना है। तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल देखने के लिए हम क्या करते हैं कि ये देखते हैं कि सबसे ज़्यादा पावर किसका है, ठीक है, टू के पावर थ्री हो गया, थ्री में कितना है सबसे ज़्यादा, थ्री स्क्वायर, फाइव में कितना है, ओनली फाइव। तो ये हमारा एलसीएम हो गया। मैक्सिमम पावर देख लेंगे, ठीक है, ये इसके साथ कुछ नहीं है तो ये तो बस फाइव हो गया। तो ये हो गया eight into nine into five, ठीक है, तो ये क्या हो गया थ्री सिक्सटी, ये हो गया आपका LCM. LCM of six seventy two and one twenty is three sixty. तो ये आपका एलसीएम हो गया। इस तरह से एलसीएम फाइंड कर लेंगे। क्लियर हो गई पॉइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Write the HCF of a smallest composite number and a smallest prime number, ठीक है, तो जो स्मॉलेस्ट, यहाँ पे इवन ऑड की बात नहीं किया है, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होता है, बताया है कि स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर होता है फोर, ठीक है, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होता है फोर, और स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर क्या होता है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर, तो स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर क्या होता है बाबू, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है टू। तो HCF of smallest composite number and smallest prime number, इन दोनों का एचसीएफ निकालना है। तो ये हो गया टू इंटू टू, ये हो गया टू इंटू वन बोल सकते हैं। तो एचसीएफ क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन मल्टीपल, इसमें कॉमन क्या है, सिर्फ है टू, तो एलसीएफ क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Find the HCF and LCM, ठीक है, 120 and 144 by the fundamental theorem of arithmetic. चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसका फैक्टर कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे फैक्टर कर लेते हैं रफ में, two sixty, two thirty, fifty and three five, ठीक है। इसका फैक्टर किए क्या आया, two into two into two into three into five, लिख सकते हैं two into three power three, three into five. और वन फोर्टी फोर का अगर हम फैक्टर करते हैं तो, तो वन फोर्टी फोर का अगर फैक्टर करेंगे तो क्या आएगा, seventy two, thirty six, eighteen nine three into three. तो ये आया two into two into two into two three into three, यानी two power four three square. तो हमें क्या निकालना है, सबसे पहले एच सी एफ निकालते हैं। तो एच सी एफ में क्या होता है, जो कॉमन होता है, और कॉमन निकालने का सबसे अच्छा तरीका है तो देखेंगे कि जैसे यहाँ पे भी टू के पावर समथिंग है, यहाँ पर भी टू के पावर थ्री है, तो यहाँ पे जो सबसे कम पावर क्या है, टू के पावर थ्री। तो टू के पावर थ्री लिए तो इसमें टू के पावर फोर है तो वो तो टू पावर थ्री आ ही जाएगा, ठीक है। और ये हो गया थ्री, ये हो गया एच सी एफ, यानी एच सी एफ क्या हो गया ट्वेंटी फोर। इसी तरह अगर एल सी एम निकालेंगे, मैक्सिमम पावर देखेंगे, ये हो गया two power four three square and five. तो अगर एल सी एम देखेंगे तो एल सी एम कितना आया, यानी कि वन फोर फोर जीरो, ये हो गया आपका एल सी एम और ये हो गया आपका एच सी एफ। तो दोनों फाइंड हो गया, ये हो गया है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक। तो चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The length, breadth and the height of the room, ठीक है, length, breadth and the height of the room four metre. Length क्या है, यहाँ पे लेंथ ले लेते हैं four eight metre twenty five centimetre, ठीक है, और ब्रेथ ले लेते हैं six metre and seventy five centimetre and the height is four metre and fifty centimetre respectively. Find the length of the longest rod that can measure and three dimensional of the room exactly. ठीक है, देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसको एक में चेंज कर लेंगे। तो जैसे ही चेंज करेंगे लेंथ सेंटीमीटर में चेंज करते हैं तो ये आएगा 825 सेंटीमीटर, और ब्रेथ की बात करेंगे तो 675 सेंटीमीटर, और अगर हाइट की बात करेंगे तो 450 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसको पहले प्राइम फैक्टराइजेशंस करते हैं। अगर इसको प्राइम फैक्टराइजेशंस करते हैं तो क्या आएगा, ठीक है, तो ये आपका प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया। देखो एच सी एफ में क्या होगा, तो एच सी एफ में होगा आपके पास कॉमन क्या है इसमें, इस सब में फाइव स्क्वायर है इस सब में, ठीक है, और थ्री है, देखो यहाँ पर भी three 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 and three, ठीक है, तो एच सी एफ क्या हो गया seventy five centimetre, seventy five centimetre. हो रहा है सबसे लंबा ऐसा है कि उसको एग्जैक्टली लेंथ, ब्रेथ और हाइट को मेजर किया जा सकता है। क्वेश्चन क्या बोला था कि लेंथ, ब्रेथ, हाइट को मेजर किया जा सकता है ना एग्जैक्टली मेजर किया जा सकता है। तो एग्जैक्टली तभी मेजर होगा जब को कॉमन आएगा। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर अपन फाइंड कर दिए, 75 सेंटीमीटर हो गया। तो 75 सेंटीमीटर के से लेंथ भी मेजर किया जा सकता है, ब्रेथ भी एंड हाइट भी। Relation between numbers and their HCF and LCM, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि एचसीएफ अगर निकालना है तो product of number by LCM, और एलसीएम निकालना है तो product of number by HCF। क्योंकि दो अगर नंबर है, कोई भी दो नंबर है ए एंड बी, ठीक है, और इसका प्रोडक्ट जो है LCM of A B into HCF of A B के इक्वल होता है। क्यों इक्वल होता है? क्योंकि एलसीएम में वो सारे नंबर्स लेते हैं जो एचसीएफ में नहीं लेते, ठीक है। जैसे हम क्या कर रहे हैं, जो जो कॉमन होता है वो एलसीएम में तो लेते नहीं हैं, वो एलसीएम में नहीं लेंगे, वो किसमें ले लेंगे, एचसीएफ में ले लेंगे। तो जब दोनों को मिला देंगे तो पूरे प्रोडक्ट हो जाएगा। सपोज एक एग्जाम्पल से समझिए कि हमारे पास हमारे पास एक नंबर है, मान लीजिए ए इक्वल टू एट और बी इक्वल टू सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे होगा two into two into two और यहाँ पे होगा टू इंटू थ्री। इनका प्रोडक्ट अगर करते हैं ए इंटू बी करेंगे, यानी two into two into two करेंगे और टू इंटू थ्री करेंगे। अगर इसका एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम क्या होगा, ये तो कॉमन है, इसको एक ले लेंगे, into two into two into three, ये एलसीएम हो गया। अगर एचसीएफ निकालते हैं तो ये क्या होगा, जो कॉमन है वो होगा। वापस इनको प्रोडक्ट करो, एलसीएम इंटू एचसीएफ, ठीक है। तो दोनों का अगर प्रोडक्ट करते हैं अपन, दोनों का प्रोडक्ट करते हैं तो क्या आएगा, two into two into two into three into two, जो कि इनके प्रोडक्ट के इक्वल है, ठीक है। तो यहीं से निकल के आता है कि अगर हमें एचसीएफ निकालना है तो इधर चला जाएगा एलसीएम, ठीक है। अगर एलसीएम निकालना है तो इधर चला जाएगा एचसीएफ। उसी तरह वन नंबर निकालना है तो LCM into HCF by second number, अगर सेकेंड नंबर निकालना है तो LCM into HCF by first number.
ठीक है, इसी तरह इसमें भी निकाल सकते हैं कि तीन नंबर है तो उसका एलसीएम कैसे निकलेगा, उसका एचसीएफ कैसे निकलेगा। अगर उसका एचसीएफ निकालना है तो A into B into C, मान लो तीन नंबर है, by LCM of A B C, by LCM of A B, by LCM of B C, by LCM of C A. उसी तरह अगर एलसीएम निकालना है, ठीक है, तो A B C into H C F of A B C by H C F of A B, H C F of B C और H C F of C A. यानी एच सी एफ निकालना है तो इंटू में एल एल सी एम होगा, अगर एल सी एम निकालना है तो इंटू में एच सी एफ होगा। क्लियर हो गई पॉइंट। तो H C F of two number is two and their product is one twenty. ठीक है, H C F of two number is two. ठीक है, अगर इसकी प्रोडक्ट की बात करें, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर दिया है, टू नंबर इज वन ट्वेंटी। ठीक है, तो एलसीएम अगर फाइंड करना है तो एलसीएम इक्वल टू क्या होगा कि product of two number by HCF of two number. ठीक है, तो प्रोडक्ट कितना होगा 120 बाई टू इक्वल टू सिक्सटी। ठीक है, अब दूसरे पॉइंट की बात करते हैं। HCF of 28, 35 and 343 is 7. Find the LCM of 28, 35 and 343. ठीक है, यहाँ पे तीन का है तो सबसे पहले हम एलसीएम इक्वल टू होगा क्या, एलसीएम इक्वल टू होगा product of three number, product of three number जो भी तीनों नंबर दिया है इनटू, ठीक है, HCF of three number, ठीक है, बाई मान लीजिए तीन नंबर ए बी सी है तो H C F of A B, ठीक है, H C F of B C and H C F of C A, ये चीज़ें होगा। तो सबसे पहले हमें तो एच सी एफ निकालना पड़ेगा, तो इन दोनों का एच सी एफ निकालो पहले। ठीक है, H C F of twenty eight thirty five, ठीक है, तो इसको अगर एच सी एफ निकालने चलें तो पहले तो फैक्टर कर लेते हैं, फैक्टर से ही निकल जाएगा। ठीक है, तो फैक्टर कर लेते हैं इस सबका। तो 28 का क्या हुआ, seven into two into two रख लो, और ये क्या हो गया 35 का सेवन इंटू फाइव। तो एच सी एफ क्या आएगा हमारे पास, जो कॉमन है वो आ गया सेवन। तो इन दोनों का एच सी एफ सेवन। अब दूसरे तरफ देखते हैं, H C F of 35 and 343, तो इसका क्या आएगा, 35 का तो हमें पता है फाइव इंटू सेवन, और इसको हम निकाल लेते हैं 343 का, ठीक है, ठीक है, इसका भी आया seven into seven into seven, तो एच सी एफ इसका भी क्या हो गया सेवन। और उसी तरह इसका एच सी एफ निकालते हैं, एच सी एफ ऑफ क्या है three four three in and seven, इसका तो सेवन होगा ही, तो इसका भी एच सी एफ क्या आ गया सेवन आ गया। तो तीनों का एच सी एफ निकाल लिए। तो सबसे पहले आते हैं हम प्रोडक्ट ऑफ थ्री नंबर की अगर बात कर रहे हैं तो बोलते हैं twenty eight thirty five three four three, sorry three four three into H C F of three number दिया हुआ है seven by H C F of A B seven seven and seven, ठीक है, और ये कट गया सेवन टाइम्स सिक्स एट सिक्स जीरो, तो ये आ गया इसका एलसीएम आंसर। क्लियर है पॉइंट? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A number that can be the express in the form of P by Q. तो सबसे पहले क्या कर रहे हैं, let us assume root five is rational number, is rational number, ठीक है, मान लेते हैं कि रूट फाइव क्या है, रेशनल नंबर है, ठीक है, तो रेशनल नंबर है तो ये है p बाई क्यू के फॉर्म में, equal to p by q मान लेते हैं कि p बाई क्यू के फॉर्म में है। तो सबसे पहले करेंगे क्या, स्क्वायरिंग बोथ साइड, यानी रूट हटाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो जब रूट हटा रहे हैं स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो फाइव इक्वल टू क्या होगा, P square by Q square, यानी Q square equal to P square by five. इसका मतलब ये हुआ कि P square is divisible by divisible by five, क्योंकि क्यू स्क्वायर इक्वल में आ रहा है। सो बोल सकते हैं P is also divisible by also divisible by five. Clear हो गई पॉइंट?
उसी तरह अगर मान लेते हैं P इक्वल टू, ठीक है, क्या आएगा five R, P equal to five R, तो P स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा ट्वेंटी फाइव आर स्क्वायर, ठीक है। तो पी स्क्वायर की अगर हम बात करें यहाँ पे तो P square equal to five Q square हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइव क्यू स्क्वायर अगर रखते हैं तो ट्वेंटी फाइव आर स्क्वायर ये आ गया, ठीक है। तो Q square equal to five R square और R square equal to Q square by five, यानी Q square is divisible by divisible by five. Clear हो गई point. Q is also divisible by five, also divisible by five, ठीक है। Q को भी फाइव से डिवाइड किया जा सकता है और P को भी फाइव से डिवाइड किया जा सकता है। अगर दोनों को फाइव से डिवाइड करेंगे यानी एच सी एफ जो होगा, H C F of P and Q are five, इसका एच सी एफ क्या आ गया फाइव। और किसी भी रेशनल नंबर में नोमिनेटर और डिनोमिनेटर का एच सी एफ हमेशा वन आता है, ठीक है। सो बोल सकते हैं our assumption is wrong, is wrong. तो हमने तो इसको रेशनल मांगा था तो हमारा एजम्पशन रॉन्ग हो गया। सो बोल सकते हैं root five is irrational number, hence proof. Clear हो गई पॉइंट। तो ये चीज़ें हो गया। तो इस तरह से ज़्यादा स्पेस नहीं था तो यहीं पे सॉल्व कर दिया गया। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ठीक है। शॉर्ट नोट्स का वीडियो जो आपको आते ही रहेगा क्योंकि ये रिविजन्स क्लासेस है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल तो नहीं, लेकिन इस बार दो हज़ार तेईस के अंदर, दो हज़ार तेईस के अंदर जो भी सिलेबस पूछे जा रहे हैं उसका एक रिविजन्स वीडियोज आपको मिल जाएगा टोटल चैप्टर का। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, पढ़ाई करते रहिए, एनसीईआरटी सॉल्व करते रहिए, ठीक है। उससे भी डाउट अगर आते हैं तो आप कमेंट कीजिए, आपको एनसीईआरटी सॉल्यूशंस का वीडियो भी अवेलेबल मिलेगा। So bye, take care.